सबको जय यीशु की। फिर एक बार मैं आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूँ AAJ KI ROTI ईश्वर का वचन सुनने के लिए। और आज के दिन में भाइयों बहनों, बहुत सुंदर प्रसंग प्रभु हम सबों के सम्मुख रखता है और इस प्रसंग के माध्यम से प्रभु हमें अपने विश्वास को मजबूत करने के लिए बुलावा देता है, निमंत्रण देता है। और विश्वास करने से हम सबों के जीवन में किस प्रकार से प्रभु की बहुतायत की आशीषें हम सभी प्राप्त कर सकते हैं, इस बात को हम सबों को आज के, AAJ KI ROTI ईश्वर वचन के द्वारा हमें सिखाया गया है। आइए हम इस वक्त आज का सुसमाचार को सुने। संत मार्कुस के द्वारा रचित सुसमाचार अध्याय 5 पद संख्या 21 से 43 तक। जब ईसा नाव से उस पार पहुंचे तो समुद्र के तट पर उनके पास एक विशाल जनसमूह एकत्र हो गया। उस समय सभागृह का जायरुस नामक एक अधिकारी आया। ईसा को देखकर वह उनके चरणों पर गिर पड़ा और यह कहते हुए अनुनय विनय करता रहा, मेरी बेटी मरने पर है, आइए और उस पर हाथ रखिए जिससे वह अच्छी हो जाए और जीवित रह सके। ईसा उसके साथ चले। एक बड़ी भीड़ उनके पीछे हो ली और लोग चारों ओर से उन पर गिरे पड़ते थे। एक स्त्री 12 बरस से रक्तस्राव से पीड़ित थी। अनेक अनेक वैद्यों के इलाज के कारण उसे बहुत कष्ट सहना पड़ा था और सब कुछ खर्च करने पर भी उसे कोई लाभ नहीं हुआ था, बल्कि वह और भी बीमार हो गई थी। उसने ईसा के विषय में सुना था और भीड़ में पीछे से आकर उनका कपड़ा छू लिया, क्योंकि वह मनी मन कहती थी, यदि मैं उनका कपड़े भर छूने पाऊं तो अच्छी हो जाऊंगी। उसका रक्तस्राव उसी क्षण सूख गया और उसने अपने शरीर में अनुभव किया कि मेरा रोग दूर हो गया है। ईसा उसी समय जान गए कि उनसे शक्ति निकली है। भीड़ में मुड़कर उन्होंने पूछा, किसने मेरा कपड़ा छुआ? उनके शिष्यों ने उनसे कहा, आप देखते ही हैं कि भीड़ आप पर घिरी पड़ती है, तब भी आप पूछते हैं किसने मेरा स्पर्श किया। जिसने ऐसा किया था उसका पता लगाने के लिए ईसा ने चारों ओर दृष्टि दौड़ाई। वह स्त्री यह जानकर कि उसे क्या हो गया है, डरती कांपती हुई आई और उन्हें दंडवत कर सारा हाल बता दिया। ईसा ने उससे कहा, बेटी, तुम्हारे विश्वास ने तुम्हें चंगा कर दिया है, शांति प्राप्त कर जाओ और अपने रोग से मुक्त रहो। ईसा यह कह रहे थे कि सभागृह के अधिकारी के यहाँ से लोग आए और बोले, आपकी बेटी मर गई है, अब गुरुवर को कष्ट देने की जरूरत ही क्या है। ईसा ने उनकी बात सुनकर सभागृह के अधिकारी से कहा, डरिए नहीं, बस विश्वास कीजिए। ईसा ने पेत्रुस, याकूब और याकूब के भाई यूहन्ना के सिवा किसी को भी अपने साथ नहीं आने दिया। जब वे सभागृह के अधिकारी के यहाँ पहुंचे तो ईसा ने देखा कि कोलाहल मचा हुआ है और लोग विलाप कर रहे हैं। उन्होंने भीतर जाकर लोगों से कहा, ये कोलाहल या विलाप क्यों? लड़की मरी नहीं, लड़की सो रही है। इस पर वे उनकी हंसी उड़ाते रहे। ईसा ने सबको बाहर कर दिया और वह लड़की के माता-पिता और अपने साथियों के साथ उस जगह आए जहां लड़की पड़ी हुई थी। उन्होंने लड़की का हाथ पकड़कर उससे कहा, तालिथा कुम, इसका अर्थ है वो लड़की, मैं तुमसे कहता हूं उठो। लड़की उसी क्षण उठ खड़ी हुई और चलने फिरने लगी, क्योंकि वह बारह बरस की थी। लोग बड़े अचंभे में पड़ गए। ईसा ने उन्हें बहुत समझा कर आदेश दिया कि यह बात कोई ना जानने पाए और कहा कि लड़की को कुछ खाने को दो। प्रभु का सुसमाचार। प्रिय साथियों, बहुत सुंदर सुसमाचार हम लोगों ने सुना। दो अलग-अलग लोगों के जीवन में महान कार्य होते हुए हमने इस बात को सुन लिया। एक अधिकारी जिसकी बारह साल की बेटी मरने मरने पर थी, दूसरी ओर एक स्त्री बारह साल से बीमार, अनेक ही वैद्यों के पास जाके उसने इलाज कराया, ठीक नहीं हुआ, उसकी हालत और खराब होती गई। उसके बावजूद वो स्त्री विश्वास करते हुए प्रभु के पास आती है और प्रभु के कपड़े का पल्ला छू लेती है। जैसे ही उसने प्रभु के कपड़े का पल्ला छू लिया, उसकी बारह साल की बीमारी जो आज तक कोई ठीक नहीं कर पाया, कोई वैद्य, कोई डॉक्टर, कोई दवाई काम नहीं कर रही थी, यीशु के पास आने से, यीशु के कपड़े का पल्ला छूने से उसी क्षण उसका रोग दूर हो गया। ये दोनों उदाहरण के द्वारा में प्रभु बहुत सारी बातें सिखाता है। एक अधिकारी प्रभु के पास आके दंडवत करता है, प्रभु की आराधना करता है, प्रभु को प्रभु मानता है, स्वीकार करता है, प्रभु मेरी बेटी मरने मरने को है, और उसका विश्वास देखिए, उसके अंदर यह विश्वास था मरने मरने को है, यानी कि उसकी हालत बहुत खराब थी, अब बचने की उम्मीद नहीं थी। तब जाके वह व्यक्ति प्रभु के पास आता है, प्रभु के पास आके दंडवत करता है, प्रभु को प्रणाम करता है, प्रभु की आराधना करता है और अपने कष्ट, अपने बेटी के कष्ट प्रभु के सम्मुख रखता है। इस विश्वास के साथ, इस विश्वास के साथ आइए और उस पर आप हाथ रखिए और वो जी जाएगी। विश्वास उसने प्रकट किया। अगर आप आएँगे, उस बेटी पर हाथ रखेंगे, वो जी जाएगी। यह दृढ़ विश्वास, पक्का विश्वास उसने व्यक्त किया और प्रभु उसके यहां जाने के लिए निकले, क्योंकि प्रभु ने उसका विश्वास देखा। रास्ते में दूसरी स्त्री बारह साल से कुछ नहीं हो पाया, कोई डॉक्टर कोई इलाज काम नहीं कर पाई। अब उसने यह विश्वास किया, यदि मैं ईसा के कपड़े छूने पाऊं तो उतना ही काफी है, मैं चंगी हो जाऊंगी। दृढ़ विश्वास। और उस विश्वास से जब उसने स्पर्श किया, विश्वास का फल स्वरूप उसको चंगाई मिली। इन दोनों ने प्रभु के हृदय को स्पर्श किया। अधिकारी ने और उस स्त्री ने, दोनों ने यीशु के दिल को छू लिया अपने विश्वास से। और जब यीशु के दिल को उन्होंने अपने विश्वास से छू लिया, प्रभु ने उनके लिए महान कार्य किया। जो एक प्रकार के असंभव सा लग रहा था, वो कार्य संभव हो पाया। और एक सुंदरता देखिए विश्वास की। जब यीशु जा रहे थे उस अधिकारी के घर, और रास्ते में खबर आई, आपकी बेटी मर गई है। खबर आई, आपकी बेटी मर गई है। अब गुरु और को कष्ट देने की जरूरत ही क्या है, अब जो कुछ होना था हो गया, खत्म, अब कुछ नहीं हो सकता। एक कान में उस अधिकारी के एक कान में एक संदेश आता है, आपकी बेटी मर गई है। जरा सोचें, हम में से किसी के साथ ऐसा होता हो, हम लोग क्या करेंगे? सबसे पहले दौड़ लगाएँगे, रोते बिलपते परेशान होते हुए घर की ओर दौड़ लगाएँगे। उस वक्त भी उस अधिकारी ने क्या किया, दूसरे कान से यीशु की बात सुनी। यीशु ने क्या कहा? डरिए नहीं, बस विश्वास कीजिए। डरिए नहीं, बस विश्वास कीजिए, प्रभु ने कहा। एक ओर से गांव से, उसके घर से लोग आए और कहने लगे, आपकी बेटी मर गई है, अब गुरु और का कष्ट मत दीजिए, सब खत्म हो गया है। दूसरे कान से प्रभु ने कहा, डरिए नहीं, बस विश्वास कीजिए। वो डरा नहीं, उसने विश्वास किया। ये खबर सुनने के बावजूद वो भागा नहीं अपने घर, यीशु के साथ कदम में कदम मिलाकर चल रहा था और विश्वास उसने किया। प्रभु ने कहा, डरिए नहीं, बस विश्वास कीजिए। फलस्वरूप उसकी बेटी जो मर गई थी जी गई। प्रभु मुझे और आपको हम में से हर व्यक्ति से ही कहता है, डरिए नहीं, विश्वास कीजिए।
इब्रानियों के नाम के पत्र अध्याय ग्यारह पद संख्या छह में हम पढ़ते हैं, विश्वास के अभाव में कोई भी व्यक्ति ईश्वर की कृपा का पात्र नहीं बन सकता। अगर हम विश्वास करेंगे तो सब कुछ संभव होगा, सब कुछ पॉसिबल होगा। और यही बात प्रभु ने उस अधिकारी के माध्यम से हम सबों को बताई है। डरिए नहीं, बस विश्वास कीजिए। जो कुछ भी मेरे जीवन में, आपके जीवन में, हम सबों के जीवन में हो गया हो, जो भी परेशानी हो, जो भी बीमारी हो, जो भी बात हम लोगों को असंभव लग रही हो, विश्वास कीजिए। विश्वास करने वाले के लिए सब कुछ संभव है। प्रभु ने कहा विश्वास करने वाले के लिए सब कुछ संभव है। उस अधिकारी ने उस वक्त विश्वास किया जब उसको खबर आई उसकी बेटी मर गई है। उस वक्त भी उसने विश्वास किया और विश्वास के फलस्वरूप उसकी बेटी जी गई। वो स्त्री जो बारह साल से कोई वैद्य ठीक नहीं कर पाया, कोई दवाई चल नहीं पाई, सिर्फ और सिर्फ उसने विश्वास किया, यदि मैं ईसा के कपड़े का पल्ला भर भी छूने पाऊं मैं ठीक हो जाऊंगी। और उतना करने से ठीक हो गई। विश्वास इंसान को जीवन देता है, हिम्मत देता है, साहस देता है, फिर एक बार एक आशा और उम्मीद जगाता है। विश्वास है तो सब कुछ है, विश्वास नहीं है कुछ भी नहीं है। आइए भाइयों बहनों, आज के दिन में हम प्रार्थना करें, विश्वास का वरदान मांगे। आंखों को बंद रखिए। सर्वशक्तिमान पिता परमेश्वर, धन्यवाद देते हैं। बहुत सुंदर वचन आपने हम सबों को आज के दिन में दिए हैं, ताकि हम सभी इस वचनों को पढ़कर मनन चिंतन करते हुए अपने विश्वास में हम आगे बढ़ सकें। आप में दृढ़ विश्वास करें, जिस प्रकार से उस अधिकारी ने किया, उस स्त्री ने किया, दृढ़ विश्वास, अटल विश्वास, पक्का विश्वास करते हुए अपने निवेदन आपके सम्मुख प्रस्तुत किए और आपने उनका विश्वास को देखते हुए उन्हें चंगाई दी। उनकी निवेदन सुनते हुए उस बेटी को जिलाया, उस उस स्त्री को आपने ठीक किया। प्रभु, हम सबों के जीवन में, व्यक्तिगत जीवन में, पारिवारिक जीवन में, सामाजिक जीवन में बहुत सारी समस्याएं हैं, बहुत सारी परेशानियां हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं। हम कहाँ जाएं प्रभु? आपके पास है शब्द अनंत जीवन के। हम आपके पास आते हैं आज के दिन में। हमारे साथ जुड़े हुए उन सम, उन सभी लोगों को लेकर आपके पास आते हैं। जितने भी लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं, जो उम्मीद करते हैं कि हम उनके लिए प्रार्थना कर रहे हैं, उन सभी लोगों को लेकर प्रभु हम आपके पास आते हैं। उन तमाम लोगों को लेकर जिन्होंने प्रार्थना का निवेदन किया है और हमने आपके नाम से आश्वासन दे रखा कि हम प्रार्थना करेंगे, प्रभु उन सभी लोगों को लेकर हम आपके पास आते हैं और आपसे विनती करते हैं, प्रभु स्पर्श कर दे, स्पर्श कर दे प्रभु, हम सबों को विश्वास का वरदान दे, ताकि विश्वास के द्वारा हम सभी आपके हृदय को स्पर्श कर सकें और आप हमें स्पर्श कर सकें। दुआ करते हैं उद्धारकर्ता यीशु मसीह के नाम से, आमीन।